इस वीडियो में हम लोग जावा स्क्रिप्ट का अपना फर्स्ट प्रोग्राम बनाएंगे और उसमें हम लोग कुछ लिखके देखेंगे कि कैसे जावा स्क्रिप्ट में हम लोग आउटपुट ले सकते हैं कैसे जावा स्क्रिप्ट हमें कोई चीज दिखाता है और कहां पर ह लेकि software की जरुवरत होगी तो सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे तो जावा स्क्रिप्ट में प्रोग्रामिंग स्टार्ट करने से पहले हम लोग एक बार समझ लेते हैं कि यह इस चाहिए अगर होता है तो एकशी बात है तो मैं इसके बाद यह करना है अगर इस कार Iskia दूसरा एक ब्रोग्रामिंग भूण के दूसरा चीज करें हो थेक लोग बहुत कुछ बिदा सकते हैं ऐसको सके नहीं के या तो कम्पाईलर को देता है या तो इंटर्पेटर को देता है है अलग ऑलग किसी प्रोग्रामिंग लैंगोई में डोनों कैसे ईकाम करते है लाइनरी हें तो यह जानलो कि यह दोनों का काइंट होता है उसको करके जीरोटरंब इसा बाईनेनटर होती यह Dallas मुली स्टीज करें सब्सक्राइब ऊसा निल्हाइब अच्रश है जो कि हमारा कम्प्यूटर समझता है हमारा computer का hardware, ठीक, तो 0 और 1 दो ही state होती है, तो जो भी हमारा computer है, वो केवल 0, 1 को ही समझता है, बस इतना समझ लो, तो ये दोनो compiler और interpreter, इन दोनों का यही काम है, जो हमने English में लिखा है, उसको 0, 1, 0, 1 में इस तरह से कर देना, कि हमारी बात को समझ जा है, हमारा hardware, ठीक, तो बस हम इतना ही करते हैं, तो JavaScript में भी हम यही करेंगे, और JavaScript में हमारे पास केवल compiler और केवल interpreter नहीं है, पहले हमारे पास केवल interpreter होता था, लेकिन V8 engine आने के बाद से, यह जो हमारे JavaScript के अंदर दोनों चीज़ें हो गई है, ठीक, compile, compile भी हो जाता है हमारा code थोड़ा बहुत, और interpreter तो रहता ही है, तो अब हमने समझ लिया programming क्या होती है, ठीक, तो उस programming को हम लोग कई languages में कर सकते हैं, C है, Java है, C++ है, Python है, और हम लोग इस course में Java Script सीख रहे हैं, तो Java Script भी एक programming language है, हम लोग English में कुछ लिखेंगे, ठीक, हम English में एक दम से लिख देंगे, और उसको हम लोग run जब करेंगे, तो behind the scenes, वो 01 में convert करके हमारे hardware को हमारे जो प्रोसेसर है, तो हम लिखेंगे कि बहल जावा स्क्रिप्ट, जो कि English में होगा, लेकिन behind the scenes जो हमारे JavaScript का engine है, उसके अंदर compiler है, ठीक, compiler और interpreter दोनों है, उसको JIT compiler बोलते हैं, वो उसको 01 में convert करके, हमारे जो computer का hardware उसको दे देगा, फिर हमारा computer उन सारे instructions को एक-एक करके perform कर देगा, तो चलो हम लोग अपना पहला program बनाते हैं, और actual coding start करते हैं, तो यहाँ पर मैं webdev folder में आ जाता हूँ, ठीक, यहाँ पर bootcamp के अंदर एक javascript का folder create करते हैं, मैं इसका स्रीगनेस कर देते हैं, जावा script, इसके अंदर हम लोग एक folder create कर लेंगे, हेलो वर्ड, हेलो वर्ड नाम से हमने folder create कर लिया, अब इसको open कर लेते हैं, हेलो वर्ड प्रोग्रामिंग में सब लोग, मतलब कोई भी first program बनाता है, तो उसमें हेलो वर्ड सब लिखते हैं, ठीक, तो हम लोग भी हेलो वर्ड लिखेंगे, और यह matter नहीं करता है, तुम लिखने को कुछ भी लिख सकते हो, अपना नाम लिख सकते हो, लेकिन हम लोग हेलो वर्ड करेंगे, पुरी दुनिया से हेलो करेंगे, ठीक, तो अब यह हमारा जावा स्क्रिप्ट कहां पर रन होगा, ठीक, किधर रन होगा, कैसे रन करेंगे, अगर आपने कोई दूसरी language सीखी है कभी, तो आप software's install करते हैं, जैसे java को रन करने के लिए ये उसका software, python के लिए उसका software, c के लिए उसका software, तो अलग अलग software install करने पड़ते हैं तो जावास्क्रिप्ट के लिए कौन से software install करना पड़ेगा कोई भी नहीं हमारे पास browser है JavaScript के लिए जो software run करने के लिए और अपने css और HTML की वीडियो नहीं देखी है तो कोई बात नहीं तो जैसे हम लोग html file के अंदर css को connect करते थे वैसे ही में html file के अंदर javascript को भी connect करना पड़ेगा तो इसके लिए पहले हम लोग एक index.html नाम से फाइल बनाते हैं यहां पर मैं पूरा boilerplate code type कर देता हूँ ! और यहां पर हमें कोई css connect करनी की जरुवत नहीं है लेकिन मैं एक चीज दिखाता हूँ नया चीज जिसे हम लोग ऐसे करते थे link css पूरा CSS लिंक हो गया अब हम क्या करते थे फिर यहां पर style.css नाम से फाइल क्रेट करते थे लेकिन अगर तुम चाहो तो control क्लिक करोगे इस पर बोलेगा यह क्या control क्लिक करने पर फाइल खोलने की कोसिस करता है लेकिन यह बोलता है unable to open this file मतलब फाइल अग्जिस नहीं करती है तो create कर दो फाइल यह अपने आप create हो गई है ना मस्ती इसको लोग css को link नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग css यहां पर add करने नहीं जा रहे हैं हम लोग link करेंगे javascript को तो javascript कैसे link करेंगे link javascript नहीं ऐसे नहीं होगा जावस्क्रिप्ट को link करने के लिए दूसरा एक style होता है मतलब दूसरा tag होता है उसको यूज करते हैं यहां पर type करना script और फिर यह script colon src और यहां पर नाम दे दो script.js तो javascript की जो फाइल होती है उसका नाम .js से start होता है तो अगर मैं यहां पर click करूंगा control के साथ click करता हूं तो यह बोलेगा enable to open this file create file तो यह create कर देगा और यहां से css की file delete कर देते हैं हमारी javascript की file create हो चुकी है अब हम लोग यहां पर कोई भी program लिख सकते हैं तो अब चलो यह लिखने से पहले हम लोग इसको अपने html को यह और फिर इसको राइट क्लिक करो open with live server करो और यह एकदम white white होके आ गया है ठीक हो यह white थोड़ा सा आख में लग रहा है तो मैं क्या करता हूं यहां पर अगर इस button पर click करूंगा यह style के अंदर elements के अंदर style के अंदर आओगे तो यह toggle rendering toggle common rendering emulation इस पर click करके automatic dark mode कर दोगे यह भी dark mode हो जाएगा हमारा यह dev tools तो अल्रेडी dark mode में था तो मैंने dark mode कर दिया इसको मेरे पूरे page को लेकिन अगर जैसे dev tools को close करेंगे ना यह gap हो जाएगा तो अभी तक हम लोग जब तक html और css सीख रहे थे तो हमें html इधर दिखता था पूरा इधर दिखता था और css की style इधर दिखते थी सारी लेकिन अब जावा स्क्रिप्ट जब हम सीख रहे हैं तो इधर हमारा काम नहीं चलेगा जावा स्क्रिप्ट सीखने के लिए में आना पड़ेगा इधर तो यह क्या होता है यह जावा स्क्रिप्ट लिखने के लिए एक जगा है मतलब यहां पर जावास क्रिप्ट भी दिखाएगा जो हम अपने file में लिखेंगे और этого लोगो को यहां देता है तो सार्फ रे कीवा है यहार लोग जावास्क्रिप्ट का आउट्पूट देख सकते हैं और यहां पर हम लोग जावास्क्रिप्ट खुद भी लिख सकते हैं तो हम जो भी यहां पर जावास्क्रिप्ट फाइल के अंदर जो भी लिखेंगे इसका रिजर्ट हमें इधर दिखेगा तो यहां पर यह जो भी खुल के आया है ना इसको तुम console बोल सकते हो ठीक लेकिन इसको actual में बोलते है रेपल र-e-p-l इसका full form होता है read eval print loop eval का मतलब evaluate ठीक तो मतलब इसका मतलब है जो हमारा code लिखा जाएगा इसको read करो इसका answer evaluate करो evaluate मतलब calculate करो और उसको print करो और फिर से उसी जगा पर आजाओ ठीक तो loop का मतलब होता है फिर से घूम के उधर ही आजाओ ठीक तो अभी हम लोग देखेंगे इसका मतलब exactly कैसे काम करता है तो अब हम अगर javascript file में आ जाते हैं और यहाँ पर हम एक कुछ भी print कराने की कोसिस करें तो जैसे अगर किसी ने c सीखा होगा तो हम पर हम लोग printf use करते हैं c में c++ में cout use करते हैं python में print लिखते हैं फिर उसके अंदर कुछ लिख देते हैं हमारा जो भी output होता है वहाँ पर दिख जाता है लेकिन जो javascript में अगर हमें कुछ output दिखाना है तो हमें लिखना होगा console.log ठीक console.log यह लिखना है और फिर यह parenthesis करना है और मतलब open and close parenthesis करना है और फिर यह single quote लगा दो ठीक single quote लगा दो और फिर इसके अंदर तुम लिख दो hello world और यहां पर आके देखोगे तो यह हमारा output आ गया है जो हमने यहां पर लिखा है अगर मैं यहां पर 2-3 exclamation mark लगा देता हूं तो यह automatic refresh होकि यह पर 3 exclamation mark आ गया है यहां पर तो यह होता है हमारा javascript यहां पर लिखी और यहां पर html के साथ connect कर दिया सिदाा है यहाँ ठेग में वैसे तुम देखोगे बहुत लोग नॉरमली यहां पर कनेट करते हैं मतलब बॉड़ि के अंदर समें गया करते हैं लेकिन हम लोद हैंगे हैंगे कुछ फायदा होता होदा यह जब आगे चलेंगे तो उसका फायदाव जो भी हम connect करेंगे अपना जो जावा स्क्रिप्ट है वो head में ही करेंगे तो अब देखो यह समझते हैं एक बार हमारा यह पूरा HTML के साथ जावा स्क्रिप्ट करेंट की हैं फिर यह सब कुछ कैसे काम हो रहा है तो देखो क्या होता जब हम इस URL को ब्राउजर में इंटर करते है मैं new tab खोल लेता हूँ और यहां पर मैं inspect inspect खोल लेता हूँ ठेक इंस्पेक्ट हैनी की यह हम अपना dev tools खोल के और network tab में एक बार जाते हैं अब यहां पर हम प्रेस करेंगे एंटर और तुम देखना क्या-क्या request मतलब यहां पर रिक्वेस्ट कुछ गई है ठीक सर्वर को रिक्वेस्ट गई है यह index.html के उपर रिक्वेस्ट गई है और फिर script.js के उपर रिक्वेस्ट गई है तो जैसे ही हम URL पर इंटर करता है य और क्या बता रहा हूं अगर तुमने वह वीडियो नहीं देखा हुआ तो हो सकता है तुम्हें मुस्किल हो यहां पर वह जो पूरा वेब डवलेप्मेंट का बूट कैम है ना उसमें इंटरनेट के बाद जो नेक्स्ट वीडियो वाच दिस वीफोर लर्निंग स्टीमल वह यहां पर अगर क्लिक करोगे और रिस्पॉंस में जाके क्लिक करोगे तो देखो हमारी पूरी अच्टीमल फाइल है ठीक और फिर यहां पर जो यह वेब सॉकेट लिखके आता था इसको मैंने बोला था इसको इग्नोर कर दो यह लाइव सर्वर ने भेजा हमारे ब्राउज इस घृण से स मजणा सुरू किया और रूर्सने क्लाइन करके कुटकर लगा दिया टाइचल किमेंट यह नहां पर यह निक्रिट असर्सी तो वो क्या करेगा ना यहां पर अगर इसको मैं close कर दूँ तो यह request बेज़ेगा देखो यहां पर लिखा है index.html ने initiator क्या है index.html तो इसने हमारे server को फिर से request बेजा यह जो हमारा index.html है यहीपर कर देता है यह पर चेंज करके और पर लगना यहां पर फिर से इसको रिलोड करता हो तो यह फाइल नॉट फाउंड इसा कुछ मतलब नॉट फाउंड या ऐसा कुछ 404 404 भी बोलते हैं 404 नॉट फाउंड तो इस नाम की कोई फाइल ही नहीं उसको मिली ही फाइल तो मैं इसको Ctrl Z कर देता हूं नहीं हमारी फाइल आएगी ही नहीं से रिस्पॉंस रिस्पॉंस ही नहीं आएगा तो हमारे ब्राउजर को भेजा तो फिर वो स्कृट.js फाइल को साथ फिर अंदर ہी ब्राउजर के अंदर है और एक शूंस पढ लिखो एगर क्लिक करो तो जो मैंने निग और। यहां पर दिख रहा है और फिर हमारा ब्राउजर उस कोड को रन करने लगता है तो इसमें अगर तुम एक हजार लाइन लिख दोगे ना तो उस सारी एक हजार लाइन को रन करेगा फिर उसके बाद आगे जाएगा तो जैसे यहां पर यह हमारी इसके अंदर जितना भी कोड होगा उन सब को रन करेगा फिर उसके बाद आगे बढ़ेगा तो हम इस इस चीज बता दें डीफर अगर यहां पर लिख देंगे तो इससे क्या होगा हमारे सर्वर को रिक्वेस्ट चली जाएगी और हमारा हेलो वर्ल्ड उसको दिखा देते हैं आगे और भी चीज़ें तो उसको लोड कर लेते हैं और उसको इमेजिस को दिखा देते हैं और यह हमारा यह डिफर लगाने से क्या होगा जो हमारी पूरे एच्टीमल खतम हो जाएगी यहां पर बॉडडी में आगे जब एंड हो जाएगी जब कुछ दिखा देगा उसके लिए पर हेलो वर्ल्ड कर सकते हो ज़ास करके तो अगले पर पहले कर दोगे तब नहीं होगा उस केस में क्या होगा यह उसको दिखे गातलबहा पहले उसको ब्रावजऑ के अंदर एक स्टीपल यह चलेगा ही जयाव स्कृप्ट रम हो जाएगा की हमें यह हमें यह तो अस तो यह हुआ हमारा फर्स्ट प्रोग्राम जो कि हमारा यह कॉंसोल के अंदर आउटपुट आ रहा है तो यह कैसे हो रहा है हम लोग १योर को सुदर बनादेता है ऐसे हमारा फ्रीय ए वह क्तिल आ है जावा सक्क्रिप्ट फाइल को रिकेश्ट है और वार जो वह स्ट वाल वी तब उसको रन करेगा हमारा ब्रावजर और जो भी फंक्शनालिटी इंप्लेमेंट करवानी जो भी कैलकुलेशन में करवानी है वो सारी हो जाएगी तो कुछ इस तरह से हमारा च्रणेल और जावास्क्रिट अपसमें इंदर लिखा है अगर 폰िख सकते हैं जो हम कर देता Author कर देक्ए और अब ही तख में हैं अब ही हम क्या करतेंगे मैं हीhando कर देता हो और यहां यहां से को कोड़कίνं करके करते हैं इसको मैं zoom in कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि clear दिखे तो अब यह हम जो hello world देख रहे हैं इसकी जरुद तो है नहीं तो हम क्या कर सकते हैं इसको इसको हम ऐसे pop-out करके निकाल सकते हैं आपर एक नया separate window में निकाल सकते हैं ताकि यह मेरे पूरे screen पर दिखे तो हम अच्छे से कर पाएंगे coding और आप लोग को भी clear दिखेगा तो अब मैं क्या गरता हूँ यहाँ यह पेस्ट कर देता हूँ console.log hello world और इसको थोड़ा सा change कर द है कि हम मैंने यह code लिखा है इतना लंबा है तुम इसको रीड करो रीड करके जो भी output दे सकते हो इसको रीड करके evaluate करो मतलब का मतलब होता है calculate करना तो यहाँ पर कुछ calculate करनी वाली बात ही नहीं है हमने सीधा दो लिख दिया है और उसको बोल दिया कि इसको तुम print करवा दो तो read किया इसने फिर evaluate करने की ज़रूत नहीं है तो फिर यह क्या करेगा print करेगा यह print कर दिया और फिर से वैसे बन गया जै read eval print loop तो यह जावा स्रिप्ट का एक रेपल है और यह undefined क्या है यह हम लोग आगे चलके जो हम लोग functions देखेंगे तो हम यह समझा जाएगा कि यहाँ पर undefined क्यों आ रहा है तो अभी यह जो undefined आ रहा है उसको ignore करो तो हम यहाँ पर केवल नमस्ते वर्ड या हलो वर्ड यही नहीं लिख सकते हैं यहाँ पर अगर तुम चाहो तो numbers भी लिख सकते हो तो जब में words लिखना था कोई भी word शब्द लिखना था तो हमने उसको एक single quote में हमने लिख दिया लेकिन अगर तुम्हें number लिखना है तो number को तुम सीधा ऐसे लिख सकते हो मालो तुमें 56 print करव अगरेंगे कोई मतलब तो है नहीं 56 और तुम चाहो तो यहाँ पर प्लस फोर कर सकते हो तो जिसे 56 प्लस फोर करोगे तो यह इसको अब यहाँ पर evaluation वाला पार्ट आ गया ठीक तो यह क्या करेगा इसको read करेगा read evaluate तो evaluate करेगा फिर इसकी value है 60 और वह print करवा देगा फिर से वैसे हो जाएगा जैसे था फिर से एक छोटी सी तीर आ जाएगी और यह गाईब हो जाएगा दिखना यह देखो 60 हो गया और यह फिर से एक तीर आ गया फिर से हम लोग यहां पर लिख सकते हैं मतलब घूंगों के बार बार वहीं पर आ रहा हैं तो इसको बोलते हैं read evaluate print loop read इसको मैं clear कर देता हूँ तो यहां पर अगर तुम चाहो तो console log लिखने की जरूद नहीं है यहां पर तुम 56 प्लस 60 अगर लिखोगे 56 प्लस 4 हमने किया था तो यह 60 आ जाएगा result तो यहां पर सीधा इस expression को वह read कर रहा है फिर evaluate कर रहा है और print करके फिर से वह loop कर रहा है फि अगर तुम यहां पर लिखते हो ठीक यहां पर अगर मैं copy कर लेता हूँ इसको और इधर से यह अच्छा आपको बताया नहीं मैंने यह जो बटन ना एक clear की button है यहां पर अगर click कर दोगे तो यह shortcut भी बोल रहा है control प्लस L तो control प्लस L कर दोगे तो भी पूरा clear हो जाएगा इस button को click कर दोगे तो भी पूरा clear हो जाएगा जो भी तुमने लिखा था वो सब कुछ clear हो जाएगा लेकिन एक चीज़ नहीं clear होगा अगर तुमने कुछ type कर रखा है तो वह नहीं clear होगा जैसे की 5 प्लस जीरो ठीक जीरो क्यों कर रहा है 5 प्लस 6 11 हो गया इसका answer आगया 11 और फिर से तुम कुछ और type करते हो जिसे 89 और 2 कर देता हूं मैं तो अभी अगर clear करूंगा अभी particular time पे अगर clear करता हूं जब मेरा एक cursor blink हो रहा है तब कि अबल यही दो चीज clear होंगे यह नहीं clear होगा जो जो भी result आया होता है जो भी उसमें read evaluate print करके जो भी वो करके loop कर दिया होता है मतलब read करके evaluate कर दिया होता है और उसको print कर दिया होता है वही चीज़ें delete होती है तो जो तुमने type किया वो नहीं delete होगा तो इसको तुम मैंने button से अभी तक clear करके दिखा था अब control L करोगे तब क्या कर सकते हो अप arrow कर सकते हो अगर मैं अप arrow करता हूं तो यह eight plus two आ रहा है अगर फिर से अप arrow करता हूं तो यह five plus six आ रहा है क्योंकि इसके पहले मैंने किया था अगर उससे पहले मैं करता हूं तो यह आ रहा है फिर उसके पहले यह किया था फिर उसके पहले यह किया था यह उल्टा होगा मतलब बाद वाला आने लगेगा तो मैं यहां पर अगर अपर दबा के फिर से इसको करता हूं और फिर यहां पर एक चीज और लिख सकते हैं clear क्लियर करके ऐसे कर देंगे तो भी यह console clear हो जाएगा और आप मैसेज भी दे रहा है यह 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 देखो हमारा देखो अभी देखो हमारा console एक दम से clear है और clear को अगर हम clear वाले function को चलाएंगी न तो clear की जाए और क्लेटर हो गया एक अंडिफाइंड आ गया और यह बोला है console was clear तो clear करता है लेकिन यह अपना message कुछ का छोड़ देता है तो इसको नहीं यूज करना है मैं एक दम से नहीं clear करेगा कोई बात नहीं तो यहां पर हम लोग ऐसे अगर five plus six लिखते हैं तो इसका result हमें यहां पर दिखता है लेकिन अगर यहां पर लिख दोगे five plus six सीधा ऐसे ही सीधा ऐसे लिख देते हो तो यहां पर नहीं दिखेगा देखो रिलोड कर रहे हैं तब नहीं दिख रहा है तुम जब जावास्क्रिप्ट फाइल के अंदर लिख रहे होते हो तो यह रिपल नहीं है जावा उसको प्रिंट तब करेगा जहां हम लोग इसको बोलेंगे console.log तो हमें यह console.log काफी लंबा लिखना पड़ रहा है बार बार तो मैं एक काम करता हूं एक extension होता है दोको मैंने console.log लिख दिया तो यह आ गया है यहां पर तो इतना लंबा ना लिखना पड़े इसके लिए हम एक extension download कर सकते हैं extensions type में जाओगे तो यहां पर ES6 लिखो हमने जो देखा था ना वही है यह जावा स्क्रिप्ट यह जावा स्क्रिप्ट और ES6 यह आ गया सिधा जावा स्क्रिप्ट लिखो गे तब भी आ जाएगा मुझे लगता है यह जावा स्क्रिप्ट में लिख रहा हूं जावा स्क्रिप्ट तो भी आ गया तो जावा स्क्रिप्ट सेर्च कर लो और इसको यहां पर कर दो install तो इसके यह छोटे उटे snippets मतलब यह होता है कि थोड़ा सा लिखो गया और यह काफी जादा तो मैं अपने आप सजिशन दे यह मैंने कर दिया तो इसने console.log और बीच में object अपने मन से लिख दिया लेकिन तुम कुछ भी टाइप करोगे तुरंत गाइब हो जाएगा तो क्योंकि वह selected तो मैं क्या करता हूं फाइब प्लस शिक्स से कर देता हूं तो अब मुझे console.log पूरा नहीं लिखना पड़ रहा है यहां पर आके देखेंगे तो मारा जाहरा और यहां पर अगर देखोगे तो यह इसा कर रहा है यहां पर script.js और one तो यह जो पूरा चीज लिखा है इसका मतलब है यह जो output आ रहा है जो यहां पर जो दिख रहा है में script.js file से आ रहा है और यह line number one पे है line number one पे हमने यह code लिखा है और इसको लाइन नमबर फोर कर देता हूं और फिर यहां पर करूँगा तो यह लाइन नमबर फोर हो गई तो ऐसे यह बताता है कि किस line number से हमारा code आ रहा है अगर कोई भी unexpected result आ रहा है तो कोई भी result आ तो देखने चाहते हो कि तुमारी file में किस line number से वह आ रहा है तो यहां पर तुम देख सकते हो सीदा मतलब यहां पर line number देखोगे और उस file के अंदर आ जाओगे जैसे कि एक file नहीं हो सकती है अगर हम चाहें तो दूसरी file भी add कर सकते हैं और यहां पर script.js नाम जरूरी नहीं है तुम app.js या कोई भ देता हूं app.js तो यहां पर हम लिखते हैं लिखेंगे CLG और फिर यहां पर यहां पर लिखते हैं सेवन प्लस नाइन तो सेवन प्लस नाइन मैंने लिख दिया और यहां पर लिखते हैं 7 प्लस 9 तो यहां पर देखोंगे 2-2 आउटपुट आ रहे हैं एक 11 आ रहा है और एक 16 आ रहा है तो यहां पर यह बता रहा है कि यह वाला line एकड़ यह वाला line बोल रहा हूं तो यह वाला जो output है वो एकड़ जैस से line number 1 पर यह लिखा गया है और वहां से आउटपुट आ रहा है अगर हम लोग इसको भी चेंज कर देते हैं लाइन नमबर कितना कर दिया 22 तो यह लाइन नमबर 22 यहां पर दिखाएगा और तुम इसके उपर अगर क्लिक कर देते हो तो यह सोर्सेस टैब अभी खुल जाएगा देखन दिखा रहा है यह कोई मैंने यह इसने पर यहां पर सेलेक्टेड है तो इसको सेलेट कर दो पेज तो इसने पर सेलेक्टेड था और मैंने इसको इसने पर क्या होता है इसकी जरुवत नहीं है कभी भी हम लोग नोमली यूज नहीं करेंगे यूज से कर सकते हैं लेकिन कोई जरुवत नहीं है तो यहां पर सिधा इस पर आजाओ पेज पर आजाओ और तुम्हें यह फाइल दिखेगी तुम्हारी यह इंडेक्स.html फाइल यहां पर यह तुम्हारा दिखा रहा है इस यॉरल पर इस पर्टिकुलर पोर्ट पर पोर्ट यानि कि यह 550 पोर्ट क्या होता इग्नौर करो कोई मतलब नहीं है कोई भी जरुवत नहीं अभी तो मैंने इसको बताया है वेसे उस वीडियो में पर क्या होता है बहुत ज़्यदा डीटेल में वहां भी नहीं बता है कि यहीं बता रहा है कि इस पर्टिकुलर और यहां पर तीन फाइल है html index.html app.js और script.js तो यह script.js यह है और यह पर यहाँ पर बाइस लाइन्स है तो यह इधर हमारा जो भी जावस्क्रिप्ट जो हमारा सेरवर भेजता है वह सारा जावस्क्रिप्ट कोई हो जो यहां पर एकदम तो यह आकर देख सकते हो हमारे ब्राउजर के अंदर कौन सी फाइल आ रही है कहां से और हम यहां पर क्लिक करेंगे डियुक्त पर यहां पर यह लाइन नमिभर वर पर आ जाएगा और व्यहां हलाइ यह इस particular line number से यहां पर यह result आ रहा है तो कुछ इस तरह से हमारा JavaScript और HTML आपस में connected होता है और इस तरह से काम करता है हमारा browser हमारा जो server है वह जावा स्क्रिप्ट को ब्राउजर को देता है फिर ब्राउजर उसको अभी रहने दो इसके अंदर से मैंने हटा दिया चीजे और इसमें ऐसे रहने देते हैं तो थोड़ा सम लोग समझ लेते हैं जावा स्क्रिप्ट का यूज करके mathematical calculation कैसे करते हैं तो यहां पर नहीं करते हैं यहां पर यहां पर हटा दो यहां पर comment कर दो इसको तो अगर अभी sources में जाके देखोगे घुके तो यह यह अप्डॉट ज्री एक बार रिल्ट कर दो नहीं है आप दॉट जिसके अभी भी यह है एक सेकंड फोर यह द देखते हैं यह मैंझा नहीं मैंने also क्या लेकिन यह इतना us लाइन यह जो यहां पर भी जीखा रहा और वीक cash लाइन ऑगा सब्सक्राइब कुछ है नहीं तो इए होगी मारी जो reduce इस और सब्सक्राइब होगी जुसरित अभी एक comment कमेंट कैसे करते हैं तो यह तो यह कंट्रोल स्लैस अगर दबाते हो तो यह कोई भी चीज कमेंट हो जाती है जैसे हम उस पे CSS में और JavaScript में कर रहे थे वैसे ही तो इसके आगे यह लगक्या जाता है तो अगर तुम खुझ से भी कंट्रोल स्लैस नहीं दबाते हो खुझ से भी स्लैस लगा देते हो तो वह कमेंट हो जाएगा comment का मतलब होता है एक तुम्हेरा कोड़ इसके अंदर है लेकिन जावस्किप्ट उसको समझने की कोसिश नहीं करें इसको इग्नोर कर देगा उसको इसको यह पता चल जाता है कि इसको रन नहीं करना बस उसको लिखा रहे ने दो ऐसे लोग जावस्किप्ट के अंदर कमेंट्स दे सकते हैं तो मनलोग कोई लुण बनाया है जो कि किसी का स्क्वार रूट निकाल रहे तो तुम एससे लिख सकते हो दिस दिस प्रोग्राम कैल्कूलेट्स दे स्क्वार रूट ऑसे नेम बर ऐसा कुछ लिख सकते हो थाकि समझने में तुरंत आसे नहीं और यह पर एक स्क्वार रूट को तो यहाँ पर console में एक बार इसको switch कर लेते हैं, दाकि मैं console में इसका result दिखता रहे, तो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ सा बड़ा कर लेते हैं, इतना बड़ा, तो अभी 5 प्लस 6 किया, अब इसमें क्यों इतना ही नहीं तुम आगे इसको minus भी कर सकते हो, minus 4 कर दो, 5 और 6 11 minus 4 equal to 7, यहाँ पर result आ रहा 7, तो अभी इसको इतना ही नहीं, अभी आगे भी बढ़ा सकते हो, तो अगर मैं इसको multiply, multiply के लिए star symbol उसकरते हैं, तो star करके यहाँ पर कर दोगे, मानलो, 5 कर देते हैं, तो क्या होगा, यहाँ पर तुम guess करो, और result guess करने की कोसिस करो, try करो, guess कर होगा, इसका result, तो इसका result guess करो, और बताओ, तो मैं यह उमीद करता हूँ, आपने guess कर लिया होगा, इसका output, तो 4, 5, 20, और 5, 6, 11, तो 11 minus 20 कितना होगा, minus 9, तो यह देखो, minus 9 इसका result आ रहा है, तो अगर मैं चाहूँ, तो इसको divide भी कर सकता हूँ, तो divide by 5 नहीं करते हैं, क तो अब क्या होगा, आप इसका result guess करने की कोशिस करो, तो मैं उमीद करता हूँ, आपने इसका result सही guess किया होगा, इसका result होगा 9, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ, multiply 4, तो इसका result हो जाएगा, कितना होगा इसका result, guess करो, इसका result, तो इसका result पहले आ रहा था 9, लेकिन अब यह 9 multiply by 4 नहीं होगा, 9.36 नहीं हो जाएगा, पहले यहाँ पर division calculate होगा, फिर multiplication calculate होगा, तो यह division calculate होके 2 हो जाएगा, फिर 4 to the 8, ठीक, 8, तो यहाँ पर हो जाएगा, यह पूरा calculate होके हो जाएगा 8, और फिर यहाँ पर यह calculate होगा, तो यह हो जाएगा 11, तो 11-8, 11-8 होता है, 3, पर result आ गया 3 तो कुछ इस तरह से calculation होती है पहले multiplication की calculation होती है और इन दोनों में multiplication और division में जो भी पहले आएगा उसकी calculation होती है तो यहां पर board mask का rule नहीं apply होता कि पूरे expression में पूरा जो मारा math का expression है उसमें सबसे पहले divide होगा, फिर multiply होगा, फिर plus होगा, फिर minus होगा, ऐसा नहीं होता है, यहाँ पर multiplication और division को equal importance मिलती है, और जो भी पहले आता है, multiplication और division में वो पहले calculate हो जाता है, same case से plus और minus में, यहां पर प्लस और माइनस को दोनों को एक्क्वल इंपॉर्टेंस है लेकिन जो पहले आएगा वो पहले calculate होगा टीक, जैसे कि मैं करके दिखाता हूं, यहां पर प्लस माइनस वाल आई, जैसे कि यहां पर हमारे पास प्लस है, टीक लेकिन उसके आगे मैं पहले ही मैं कर देता हूँ, मानलो मानलो, यहां पर मैं कर देता हूँ 8-5 तो, जो math का rule होता है जो bot math का rule होता है उसके इसाप से पहले plus होगा तो 6-5-11 और 8-11 minus 3 हो जाएगा, लेकिन इसा नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर दोनों मिलके बन जाएंगे नौ, तो इसका लेकिन अगर तुम चाहते हो कि यह चीज पहले हो, यह उमारा प्लस पहले हो, तो तुम है इसको तो जब bracket में रख देते हो तो bracket वाला यहां पर भी जो कि जो bracket में रखोगे वो पहले execute होगा उसके बाद वो दूसरा चीज calculate होगा पर यह चीज अब पहले calculate हो रहा है तो इस तरह से हम लोग कोई भी math operation perform कर सकते हैं और हम लोग उसका result सीधा console में देख सकते हैं यह हमारा console जावस्क्रिप्ट का यहीं पर हमारा जावस्क्रिप्ट का जो भी लिखेंगे उसका सब का output यहां पर आएगा और मैंने समझा दिया क कि html कैसे request भेजता है हमारे script वाली फाइल को जावस्क्रिप्ट फाइल को फिर हमारे ब्राउजर के अंदर दिखती है फिर रन होती है फिर उसका result यह हमारे console के अंदर दिखता है और यहां पर line number सब कुछ दिखता है तो यह बहुत ही brief बहुत ही चोटा सा introduction था यह जावस ऐहीं पर नहीं लिखी जा सकती है जैसे сам लोग CCS को एक लिंक करके किये थे सीधा यहां पर डिख सकते हैं यहां पर सीधा यहां इसको कट कर लेता हूं यहां से और मैं लिग देता हूं यहां पर तो यहां पर यहां पर यह बता रहा है घ्र के अंदर हमारी जावस्क्रिप्ट लिखी है तो यहां पर यह यहां पर लिखी है तो यह हमारी जावस्क्रिप्ट के अंदर जो भी जावस्क्रिप्ट थी वहां पर कुछ भी नहीं है तो ऐसा हम नॉर्मली नहीं करते हैं कभी कभी बहुत ही रेर केस में कभी जरूत पड़त यह तो ऐसा करते हैं, ऐसा हम लोग ना तो इस टाइल के साथ करते हैं, ना तो जावस्क्रिप्ट के साथ करते हैं, तो हम इसको नहीं पर comment कर देते हैं, और हम यहाँ पर सीधा javascript files के अंदर हम लोग javascript लिखेंगे, तो इस वीडियो में देखा कैसे हम लोग javascript को अपने ht को मिला होगा और मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई